हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज बात करने वाला हूं बिरला टायर लिमिटेड के बारे में। चूँकि ये एक पेनी स्टॉक हो चुका है और सिर्फ और सिर्फ पाँच रुपए के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है और एनसीएलटी में जाने के बाद लोग सर सोच रहे हैं कि ये कंपनी काफ़ी जल्द ही रिवाइव करेगी और एक अच्छे दाम पर पहुंचेगी और हमें बड़ा मुनाफा बना के देगी। तो दोस्तों, क्या है इसका हकीकत और क्या ये आपको सही में एक मल्टी बैगर रिटर्न देगा या फिर मल्टी बैगर बना देगा, ये बात आप ध्यान से सुनना दोस्तों। इसके बारे में कुछ न्यूज़ है जो कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। दोस्तों, एक कंपनी एनसीएलटी में चली गई है और इसके ख़रीदार भी मिल गए हैं। इसके ज्वाइंट दो खरीदार हैं, हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल और प्लस डालमिया ग्रुप। जी हाँ दोस्तों, डालमिया ग्रुप और हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल ने इस कंपनी को ख़रीदा है मिलके। आप यहाँ पे देख सकते हो। और इसके खिलाफ जो जनवरी और दिसंबर में इनका रेजोल्यूशन प्लान है, इसके खिलाफ चैलेंज भी किया है लोगों ने। तो उसको चैलेंज करने वाले कौन-कौन है उसके बारे में भी बात करेंगे। बिरला टायर जिस ग्रुप से अलग हुई थी, केशोराम इंडस्ट्री, उस केशोराम इंडस्ट्री ने इसे चैलेंज किया है, साथ में H D F C bank ने किया है और कई लोगों ने इस कंपनी को चैलेंज किया है। आप यहाँ पे पढ़ सकते हो इसके बारे में। तो और इसके बाद अगर, अगर ये जो रिजोल्यूशन हो जाता है तो इसको मार्केट से डीलिस्ट किया जाएगा, चाहे वह किसी भी एक्सचेंज पे हो। तो इसलिए सभी शेयर धारकों को इस कंपनी से सावधान हो जाना चाहिए और मौका रहते ही निकल जाना चाहिए। ऐसा नहीं सोचना है कि पाँच रुपये लगा है तो मुझे क्या हज़ार रुपये चला जाएगा, तो एक रुपये भी नहीं बचेगा, इतना गारंटी है। तो इसलिए डीलिस्ट होने से पहले आप इस कंपनी से निकल जाइए। पाँच रुपये का शेयर है अभी फ़िलहाल में और ये प्ली दिसंबर और जनवरी में इसको जो है कि सॉल्व किया जाएगा एनसीएलटी के द्वारा, और साथ में जो इनका रिजोल्यूशन प्लान है उस पर भी डिस्कस किया जाएगा और इनके रिजोल्यूशन प्लान को ही लेकर इन, इन कम, इन कंपनियों में जो है कि कोई ना कोई विवाद चल रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ज्वाइंट दोनों लोगों ने मिल के इस कंपनी को एक्वायर किया है। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं Himadri speciality chemical plus Dalmia group. ये दोनों जो हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल और डालमिया ग्रुप, ये दोनों ही कंपनियाँ अच्छी हैं और दोनों ने ज्वाइंटली रूप से इसको एक्वायर कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं petition involve Kesoram industries, parent company of Birla tyre. यहाँ पे आप पढ़ सकते हो ये इसकी पेरेंट कंपनी है। साथ में H D F C bank के बारे में भी पढ़ सकते हो। दोस्तों, केशोराम इंडस्ट्री के अलावा मानव इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग कंपनी ने भी इस प्ली इसे चैलेंज किया है, ये जो रिजोल्यूशन प्लान है। तो सभी लोगों का कुछ ना कुछ दावा है शेयर को लेकर कि इनको कुछ परसेंटेज वगैरह दिया जाए।
दोस्तों, इसमें इस केस को उठाया कौन था? इस कंपनी पे 1100 करोड़ का बकायादार लेनदारी है, बकायेदारी है, देना है लोगों को। इसको उठाया था एसआरएफ लिमिटेड ने, जो कि मार्केट में लिस्टेड है, और यह एक क्रेडिट, क्रेडिटर था बिरला टायर के लिए। लेकिन कुछ ना कुछ गड़बड़ी हुई और इसने इसे, इस मामले को उठाया। तो आप देख सकते हो कि Axis bank, bank of India और आईसीआईसीआई बैंक और एस बैंक के 1100 करोड़ रुपए बिरला टायर में फंसे हुए हैं। लेकिन अभी भी कोई एक ठोस जो है कि परिचालन नहीं दिखाई दे रहा है कंपनी के शुरुआत होने का, कंपनी के रिवाइवल का। इसलिए ये लोग जो है कि इसके खिलाफ केस कर रहे हैं, एक प्ली जो है कि दायर कर रहे हैं कोर्ट में। दोस्तों, इनका कहना है कि जो हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल है और प्लस डालमिया ग्रुप है, इन्होंने इनका जो पैसा था वो बकाया बकाये थी वो सभी चुकता करने के बाद ये फिजिकल रूप से जो उड़ीसा का बालासोर का इनका प्लांट था, इस पे फिजिकली ये लोग कब्जा कर लिए हैं। साथ में बिरला टायर के जो शेयर हैं जो ट्रेड कर रहे हैं मार्केट में, उनको डीलिस्ट कर दिया गया है। लेकिन अब तो बाज़ार खुलने के बाद पता चलेगा कि डीलिस्ट हुए हैं कि नहीं। लेकिन यहाँ पे ये कह रहे हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कि उन्नीस सौ इक्यानवे में सब्सिडरी थी केशोराम इंडस्ट्री की, जिसे कि 2019 में सेपरेट कर दिया गया पेरेंट फर्म से। ये ज़रूरी नहीं कि कोई भी बिजनेस अगर किसी पेरेंट कंपनी से अलग हो रहा हो तो अच्छा ही हो। तो इसलिए आपको अगर कोई भी बिजनेस पेरेंट कंपनी से अलग हो रहा है तो उसे आपको सोच समझ के उस बिजनेस पे आपको दाव लगाना है। आपने बिरला टायर का उदाहरण देख लिया, 516 करोड़ तीस, लगभग 30% की हिस्सेदारी लगाकर केशोराम इंडस्ट्रीज ने इसकी शुरुआत की थी और इसका दावा भी कर रहे हैं, इसके रिगार्डिंग भी ये लोग प्ली दायर किए हैं, लेकिन अभी तक इसका रिजोल्यूशन नहीं आया है। दिसंबर से जनवरी में इसका रिजोल्यूशन प्लान है और इसी को चैलेंज किया है लोगों ने। तो दोस्तों, ये रहा बिरला टायर के बारे में न्यूज़। अभी भी ये मार्केट में दिखाई दे रहा है, लेकिन इसको डीलिस्ट कर दिया जाएगा। अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो आप इसे तुरंत ही बेच दें, नहीं तो आपको एक पैसे मिलने वाले नहीं हैं। तो दोस्तों, ये रहा बिरला टायर से संबंधित कुछ न्यूज़। आपको आपके पोर्टफोलियो में है कि नहीं, क्या आप इसे खरीदने के बारे में सोच रहे हैं? एक बार जब आप खरीदने के बारे में सोचना तो एक बार इन्वेस्टर पे आके एक बार पब्लिक या फिर नहीं प्रमोटर में आप ज़रूर चेक कर लेना कि इसमें आ, कोई इन्वेस्टर वहाँ से है कि नहीं, हिमाद्री स्पेशलिटी या फिर आ, जो डालमिया ग्रुप है उससे कोई प्रमोटर इसमें जुड़ा है कि नहीं। अगर जुड़ा होगा तभी आप इस स्टॉक में आ सकते हो, नहीं तो आप मत आना, क्योंकि इसमें अभी कोई भी रिवाइवल के चांस दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। तो दोस्तों, ये रहा।